नमस्कार दोस्तों आज एक बार फिर आयू रहस्य की ग्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमने लास्ट टाइम ग्रहों द्वारा दिये जाने वाले रोग से कैसे मृत्यों होती है या क्या कारण बनता है या क्या मिस्चीरियस आ जाते है उसके बारे में जाना आज मैं आपको पैम पदती द्वारा आयू कैसे रहेगी लॉंग आयू होगी या नहीं होगी उसके बारे में जानेंगे और साथ ही हम मृत्यू ग्रह की दशा कौन सी दशा है जो मृत्यू दे सकती है किस ग्रह की दशा में हमें मित्यू आ सकती है उसको भी थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे ये इश्वरिये रचना है हम चोकि इसके अभी जानने के और भी तरीके हैं मैं बहुत शौट तरीके बता रही हूं इन में अभी बहुत कुछ है जानना पूरी तरीके से वीडियो में बताना मुश्किल है इसके लिए बहुत समय किसी कुणली के उपर लगाना पड़ता है फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि हम कुछ एक उस क्लू तक पहुँच पाएं जिससे कि हम जान सके कौन सा समय मृत्यो तुल्ले कष्ट दे सकता है या मृत्यो दे सकता है तो आते हैं आज मारक भाव पर जो कि हम लें लास्ट टाइम भी थोड़ा सा समझा था कि जनम लगं से अश्टम भाव अयू का भाव है दूसरा सात्वा भाव मारक भाव है तो वो मारक भाव कैसे है आयू का भाव अश्टम भाव है अब भावत भावम के अनसार आयू से आयू का भाव यानि अश्टम से अश्टम तीसरा भाव है ये तीसरा भाव मृत्यो के दशा के लिए बहुत important हो जाता है क्योंकि यह भाव दृत्य भाव से दृत्य यानि मारक से मारक भाव है और तृत्य भाव से दूसरा मारक भाव जो होता है वो बार्वा हो जाता है अब अश्टम भाव से देखें तो अश्टम से बार्वा सब्तम भाव मारक है और अश्टम से अश्टम का बार्वा त्वित्य भाव मारक भाव है दूसरा और सात्वा मारक भाव जो की आयू के भाव से बार्वा और आयू की आयू के भाव से बार्वा है यानि ये भावों की दशा इन भावों की दशा आपके लिए कश्टकारी हो सकती है और मृत्यों ला सकती है विशेश रूप से तीसरा भाव क्योंकि वो अश्टम से अश्टम है अश्टम भाव ये नवम भाव से बारवा है यानि जब आपके भाग्ये की हानी पिता की हानी या आपके गुरु या धरम की हानी या व्याय भाव जो हुआ उस पे कश्टा है तब आप पर कश्ट आता है जोट्शे विद्वान आयू की पूर्णता का विचार अश्टम भाव से ही करते हैं क्योंकि मृत्यू केवल आयू की पूर्णता या समाप्ती को दर्शाती है जब मृत्यू हो जाती है यानि आपकी आयू पूर्ण हो गई या समाप्त हो गई तो इस प्रकार अश्टम को ही हम आयू का भाव भी माने और नत्यू का भाव भी और तीसरा भाव क्योंकि हमारे प्रयासों का भाव है शारिरिक बल का भाव है तो ये प्रयास का भाव हमारे बाहु बल भी है तो जब हमारे बाहु बल की हानी मारक भाव से द्वित्य भाव और अश्टम से अश्टम भाव और सक्तम भाव जो की आयू का व्या है उससे ये भाग्ये अपके मारक की भाग्ये का उदे होना और वहां यदि पाप्र भाव हो और उनकी दशा आ जाए तीसरे भाव की दशा हमेशा कश्टकारी होती है क्योंकि ये त्री शडाया भावों में पहला त्री शडाया भाव है जो प्रयास का है जो कश्ट का है और चतुर्त से सुख से बार्वा सुख का भी वे भाव है तो तीसरा भाव बहुत important है तो जो प्रथम श्रेरी में मारत भाव जो बली होगा यानि तीसरा दूसरा सात्वा और आठवे भाव में से जो भाव अधिक बली होगा जिसके उपर अधिक पाप ग्रहों का संबंद होगा जो ग्रह शत्रु राशी में होकर या नीच राशी में होकर अस्त होगा शत्रों से पीडित होगा उस भाव की दशा आपको मृत्यू दे सकते और बार्मा भाव जो अस्तम से बार्मा सप्तम भाव प्रबल मारकेश हो जाता है जबकि दृत्य भाव दूसरी श्रेणी का मारकेश है क्योंकि प्रतम श्रेणी में जो मारक भाव होता है वो सप्तम भाव का स्वामी हो क्योंकि यह आयू भाव से बर्वा है और तृत्य भाव का पूर्जनम का करम है दीसरे भाव से यह पंचम है तो यह प्रबल मारकेश भुआ यानि आपके पिछले जनम के करमों को जागरित भी करता है जब तृत्य भाव की दशा आपके प्रयासों की आती है आपके सुख के व्याय की दशा आती है या आपकी छोटी यात्रा तो यात्रा में कहिश्ट अगर होता है दूसरी श्रेनी में दूसरा भाव और कुंडली का बार्मा भाव ये तीसरी श्रेनी का आयू के व्याय का भाव क्योंकि यह लगन से बार्वा शरीर का व्या है तो प्रतम श्रेणी का जो हमारा हुआ मारक भाव वो सक्तम है दूसरी श्रेणी का मारक भाव वित्य है और तीसरी श्रेणी का जो मृत्यू दे सकता है आयू का व्या करा सकता है वो बार्वा है तो दूसरा, तीसरा, सात्वा, आठ्वा और बार्वा भाव की दशा के स्वामी उनकी हमें विवेचना करनी चाहिए उनकी दशा कितनी कश्टकारी होगी ये देखने के लिए आपको अन्य वर्गा में भी जाना जो हम पहले ही कह सके है कि उसके लिए आप उसका 64 वा नमाश भी देखे, 22 वा द्रेश कॉन भी देखे या देखे वो शत्रुशेत्री तो नहीं है पिलित तो नहीं है नमाशा में द्रेश कॉन में, सबतामशा में, द्वादामशा में और हुरा में ये कुछ महत्पून वर्वचार्ट है जिनमें अगर ग्रह पीडित होता है तो अधिक पीड़ा देता है। कौन अधिक पीड़ा देगा उनके स्वामियों को देखें और उनकी जाच करें। जब कुनली के मारक भाव के स्वामी दृत्ये और सब्तमेश इनकी दशा हो और उनका संबंद अन्य बली पाक ग्रहों से अस्त निर्बली ग्रह या पूर ग्रह होकर इन भाव के स्वामियों से संबंद बनाए तब व्यक्ति की मिट्यों संभव है। हमारे बाकी के नौम्स मैं बार-बार रिपीट नहीं करूँगी उन्हें देखना अवश्यक है। देखें मित्यू देख रहे हैं जीवन का अंत देख रहे हैं तो उसके लिए हमें सभी संभावित जो घटनाए घटती हैं। क्या वो मित्यू तुले कष्ट दे रहे हैं या मित्यू दे रहे हैं उसकी जाचवे बहुत ध्यान से सभी पहनों को जानकर ही बतानी है। यहां मेश लगन के लिए शुक्र और तुला लगन के लिए मंगल दोनों ही मारकेश यानि प्रबल मारकेश हो जाते हैं। गुरु और शुक्र शुब ग्रय is। यदि यस केंद्र के स्वामी हूँ। तब इनहें केंद्र अदि पती दोश से शुब नहीं होकर सम हो जाते हैं। क्योंकि शुब ग्रे हम कहते हैं, केंदर में बैठते हैं, तो अपना basic, natural सभाव से थोड़ा भी प्रीत हो जाते हैं, शुबता नहीं छोड़ते हैं, लेकिन अशुबता भी नहीं करते हैं, नूट्रल हो जाते हैं, ना मैं शुब हूँ, ना मैं अशुब हूँ, तो मैं शुब के साथ मिल गया, तो आपको शुबफल दे दिया, लेकिन अगर मैं अशुब क्रूर ग्रे से मिल गया, क्योंकि मैं neutral हूँ, तो मैं उसके बस में, बली अगर अशुब ग्रे उससे संबंद रखेगा, तो वो उसके बस में उसके लिए काम करेगा, तो इसलिए यह सप्तम भाव के स्वामी भी पली मारकेश की भूमिका में जब होते हैं तो ट्रबल मारकेश बन जाते हैं सप्तमेश और सप्तम भाव से संबंद रखने वाले नैसरगिक अशुब्र है जैसे मंगल, शनी, राहु, के तू यदि निर्बल हों, शत्रु राशी में हों, नीच राशी में हों और मारकेश से संबंद में हों तब मृत्यू प्रदान कर सकते हैं केंद्र के स्वामी गुरू या गुरू से संबंद रखने वाले पापी ग्रहों की दशा भी आपको मृत्यू कारी कर्ष्ट या मृत्यू दे सकती व्याय भाव के स्वामियों का मारकेश से संबंद यहां हम मारकेश से संबंद रखने वाले ग्रहों को देखेंगे और तीट और आठवे भाव के स्वामियों से भी उसका संबंद देखेंगे शुग्र है नीच राशी में होकर या शत्रू राशी में होकर दूसरे, सात्वे, तीसरे और बार्वे भाव में स्थित हो तब वैं मृत्यू दे सकता है शुग्रह, शुक्र, बुद्ध और गुरु ये अगर दूसरे, सात्वे, तीसरे और बार्वे भाव में हो तो ये मृत्यू दे सकते हैं यदि यह है शत्रु शेत्र में हो, पापी ग्रह हो, उनके संबंद में हो या नीचकरों के संबंद में अश्टमेश, तृत्येश, यदि पाईसवे द्रेश कौन और चौसटमेश महाश का स्वामी होकर मारत भाव से संबंद बनाए तो उसकी दशा में पाप ग्रहों के संबंद की अंतर दशा आ जाए, तो भी ये मृत्यू दे सकते हैं अब आते हैं महरेशी जैमनी जी के पैमियम, पैम का पूर्न अर्थ क्या है, पैम पी यानि पूर्न आयू, जो की 64 से 96 वर्ष या इससे उपर मानी जाती है अलपा यू, 20 से 32 वर्ष तक की दशा आयू, और एम मद्य आयू, 32 से 74 वर्ष तक की आयू अब इसे कैसे जाने की, इस पद्धति के हम समू बनाते हैं, जो की लगुपराश्री और श्रिफी बीपी गोहिल जी ने भी अपनी आयू रहस्य पुस्तक में दिया गया है जो पूर्ण आयू है, उसे हम चर राशी से देखते हैं, यानि चर राशी के ग्रह है, पूर्ण आयू प्रदान करते हैं, एक, चार, सादश, चर राशियां और स्थिर राशियां दो पाँच आठ गा ग्यारा ये अलपायू प्रदान करती है और द्वी सभाव राशियां तीन छे नो बारा ये मध्यायू देती है तो पराशी नियमों के अनसार इनके दो-दो कारकों का हम विशलेशन करेंगे या कहिए इन्हें हम दो ग्रुप बना दे तो उसके लिए मैंने आपके सुविधा के लिए यहां एक ग्रुप बनाने की कोशिश की है पूर्नायू चर राशिया अलपायू स्थिर राशिया मध् तो हमारे समूम है कि लगनेश और अश्टमेश को देखे यह चर में है स्थिर में है या द्वी सभाव है श्विर्शनी और चंद्रमा को देखे सेम किस राशी में गए है चर स्थिर्या द्वी सभाव चनलगन और चंद्रलगन को देखे यह किस राशी में है चर स्थिर्या पद्वी सभाव में और जन्म होरा जब जन्म लगन और जन्म होरा लगन इनके स्वामियों को देखे ये कहा है मैं होरा लगन यहाँ पे नहीं बताऊंगी क्योंकि उसकी कैल्पिलेशन में बहुत समय लगेगा लेकिन फिर भी आपको एक हिंट जरूर देंगी ते अभी हम द दूसरा नंबर ग्रहों के समू का है यानि लगनेश और अश्टमेश ग्रह है लगन का स्वामी अश्टम का स्वामी दूसरा समू भी ग्रह का है शनी ग्रह है चंद्र ग्रह है इनको देखेंगे ये किसमे गए फिर जनम लगन और चंद्र लगन देखेंगे ये लगन से दे है उसे इसलिए लिया है क्योंकि वो आयू का रख है और चंद्र लगन ये लगन की मानसिक्ता और शरीर के लगन को बताता है अब के मानसिक्ता के लगन को बनाता है जन्र लगन चंद्र लगन के अनुसार आयू नर्ने अकसर सहायता करता है इसको कैसे जानेंगे आइए इसका एक उधारन मैं आपको देती हूँ, वही सुषान सिक राजपूत का मैं उधारन ले रही हूँ, जन्म लगन हमने देखा, यहां लगना लौड मंगल है और अश्टम लौड भी मंगल है, तो हम मंगल को देखेंगे, मंगल कहा स्थित है, मंगल तुला में है, यह चर्राशी है तो हमने देखा, यहां लगन और अश्टम लगन, मेश और व्रिश्चिक राशी, मेश राशी चर्राशी, व्रिश्चिक राशी स्थिर राशी, तो चर्र और स्थिर मद्धियायू बताती है, ठीक है, इससे हमने यह निकाला, चर्राशी और स्थिर राशी मिलकर मद्धिया बताती है अब आते है शनी और चंद्रमा पर तो शनी जिस राशी में विराजमान है वो देखे स्थिर राशी है चंद्रमा कहां विराजमान है स्थिर राशी में तो अब हम फिर से देखे स्थिर राशी जो है वो क्या बताती है वो अलपायू बताती है वो अलपायू बताती है Saturn प्लस मून यहां स्थिर राशी स्थिर राशी यह अलपायू बताती है अब हम तीसरी जाज करेंगे लगन और मून लगन लगन है चर राशी मून लगन है स्थिर राशी तो फिर से देखे चर और स्थिर यहां मद्य आयू बताती है यानि यहां अलप आयू और मद्य आयू का स्थान हमने तीन जगा देखा चेक करके तो यहां चर और स्थिर अलप आयू इन तीनों में दो बार अलप आयू आये तो अलप आयू जो थी हमारी कितने वर्ष की दी गई है अलपायू हमने यहां देखा अलपायू है 20 से 32 वर्ष केवल दो वर्ष अदिक इतना आज की रेट में हम कह सकते है इतना तो उपर नीचे होता है तो सुशान सीग राजपूर की डेथ 14 जूम 2020 पो हुई 1986 का बर्थ है 34 वर्ष में इनकी मृत्यू तो हम अलपायू में इनकी मृत्यू देखते है दशा अनुसार अगर हम देखे तो उस समय दशा सूर्य शुक्र राहू राहू की थी 14 जूम में देखे सूर्य शुक्र राहू राहू और प्रान आयू जो इनकी अंतिम की वो प्रांदशा शनी की शनी अश्टम भाव में है अचानक का कारक है राहू लगन में है जिसके स्वामी मंगल चर राशी है मंगल यहां बैठे है केतु के साथ चर राशी में अब शुक्र देखें तो वो भी शनी की राशी में है महादशानात उसके साथ बैठे है गुरू भी यहां है और बुद्ध भी यहां उस समय ट्रांजिट में 2020 में शनी यहां जीरो डिग्री के आये थे गोचर कर रहे थे मैं गोचर की बात हम अभी वैसे नहीं करनी चाहिए किन्तो यहां प्रांदशा में शनी शनी का अश्टम भाव से संबन शनी का महादशानात से संबन और शनी का शुक्र से भी संबन जो कि इनकी आयू को बताता है किन्तो यह अंतिम निर्ने हमारा नहीं हो सकता इस पद्धती अनुसार क्योंकि आगे देखें अमिता बच्चन का चाहिट है इसको देखें तो लगना लौड पर्स एट लौड लगना लौड स्थिर राशी और द्वी सभाव राशी द्वी सभाव यानि यहां एट लौड और लगना लौड शनी और बुद्ध है यहां मैंने गलती से मंगल लिख दिया है शनी और एट लौड बुद्ध है जो बुद्ध यहां डूड साइन में है तो स्थिर प्लस डूड जूड साइन पूर नइयू बताता है बहुत बड़िया शनी और चंद्रमा देखे, शनी स्थिर्राशी, चंद्रमा चर्राशी जो की मद्ध्य आयू देता है लगन स्थिर्राशी, चंद्रमा चर्राशी फिर से मद्ध्य आयू देता है जबकि इनकी आयू इस समें 80 प्लस ये रणिंग है इश्वरुने लॉंग आयूदे जो की लगन अनुसार और एट अश्टम अनुसार पूर्ण आयू आती है तो यहाँ दो जगए मद्धी आयू एक जगए पूर्ण आयू है होरा लगन हमने नहीं निकाली है होरा लगन के लिए आपको फिर कभी मैं कोई वीडियो बनाऊंगी तो होरा लगन आपको बताऊंगी कैसे निकालते है श्री वीपी गोई जी कि आज कल होरा लगन पे वीडियो आ रही है आप उसको भी देख सकते हैं और की होरा कैसे निकालते हैं, वो ज़्यादा बेटर होगा, तो उसके अनुसार भी अगर आप देखें, तो आपको आयू का एक अंदाजा लगता है, कि बद्ध्य आयू है, पोन आयू है, या अलप आयू है, लेकिन यहाँ अलप आयू नहीं है, और यह पोन आयू की ओर जा कारी यानि थोड़ा रोग से सम्मंदित आयू हो रही, मित्रों जाते-जाते आपको याद दिला दू, आज हमारा आखरी दिन है, रेक्टोगेट प्लेनेट के रजिस्टेशन का, अगर आपने अभी तक नहीं कराया है, तो आज ही अपना रजिस्टेशन करा ले, आपके ल किये है, ताकि कल से मैं आपको रजिस्टेशन लिंक भेज सकूं, तो मित्रों आज के लिए इतना ही आशा करती हो, आपसे फिर मुलाकात होगी, आप अपना प्यार बनाए रखिएगा, और अपने सुझाब भी बनाए रखिएगा, प्लीज लाइक दे चैनल एंड सब्सक् पर अपस्टेशन से च्बड़ें आपशराथ, खिरा रखिएगा.